हेलो एवरीवन, आज हम Gajar Ka Halwa बनाने वाले हैं। Gajar Ka Halwa बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होता है, बट इसको बनाने बनाना तो आसान है, बस इसको कद्दूकस करना कठिन होता है। तो इसलिए आज हम कद्दूकस नहीं करेंगे। मैं बताने वाली हूँ किस तरीके से बिना कद्दूकस करे आप Gajar Ka Halwa ईजिली बना सकते हैं। तो मैंने गाजर को वॉश कर लिया है, पील कर लिया, छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया। अब मैं यहाँ पे ग्राइंड कर रही हूँ। ग्राइंड करने के बाद भी हलवा बहुत अच्छा बनता है, मतलब ज़रूरत नहीं है कि आप कद्दूकस करो, क्योंकि कद्दूकस करने में ना हाथ दर्द देने लगता है। छोटी छोटी सी गाजर होती हैं, या तो बहुत ज़्यादा मोटी गाजर लो उनको कद्दूकस करो तो, लेकिन वो मोटी गाजर में जो टेस्ट होता है ना उतना अच्छा नहीं होता है जितना कि ये पतली वाली गाजर के हलवे का टेस्ट आता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देख लेना, आपको लगेगा कि हाँ सच में डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे मैंने कद्दूकस सॉरी यहाँ पे मैंने ग्राइंड कर लिया है। ग्राइंड करने के बाद आप चाहो तो गाजर को निचोड़ सकते हो, उसका पानी निकाल सकते हो, बट उसका रस उसमें रहेगा तो बहुत अच्छा हेल्दी लगता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने छः टेबल स्पून घी लिया है। घी बहुत ज़रूरी है, आ, मतलब देसी गाय का घी हो तो वो ले लीजिए, उससे टेस्ट बढ़ जाता है। और मैंने ड्राई फ्रूट्स अपनी पसंद से लिए हैं, आप इसमें और भी चीज़ें ऐड कर सकते हो, खसखस दाने, पिस्ता वगैरह, लेकिन बट फिलहाल मैंने इतने ही ड्राई फ्रूट्स डाले हैं। तो ड्राई फ्रूट्स को पहले मैं रोस्ट कर लेती हूँ। रोस्ट करने से क्या होता है कि ड्राई फ्रूट्स का जो टेस्ट आता है बहुत अच्छा आता है, तो आप रोस्ट ज़रूर कर लीजिए, वो अलग ही एक क्रंचीपन आ जाता है उनमें। तो मैं रोस्ट कर लूँगी। रोस्ट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, सिर्फ एक मिनट लगेगा। और किशमिश को डालोगे ना तो किशमिश में तो सिर्फ आपको तीस सेकेंड ही डालना है, उसके बाद ही किशमिश को निकालना है। गाइज़ अगर आप लोगों ने मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे सारे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। मैंने इसी सेम चैनल पे working moms के लिए, मतलब बच्चों को आप घर घर पे काम करते हुए किस तरीके से पढ़ा सकते हो, एक्स्ट्रा टाइम भी नहीं देना है, क्योंकि हर बार बताया मैं भी वर्किंग हूँ, वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, तो उसी दौरान मैं बच्चे को भी पढ़ाती जाती हूँ, मेरा काम भी करती जाती हूँ, घर का भी करती जाती हूँ, ऑफिस का भी करती जाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने आ, मतलब आ, घी में हलवा ये सॉरी ये गाजर डाल दी है। गाजर को हम पाँच मिनट रोस्ट करेंगे घी में। इससे क्या होता है कि एक तो कलर भी बहुत चेंज हो जाता है एंड टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ये वाला स्टेप आप ज़रूर मतलब ये टिप नंबर वन है कि आप ज़रूर याद रखना कि अगर आपको मतलब गाजर के हलवे का टेस्ट बढ़ाना है ना तो डायरेक्टली आप दूध मत डालना, दूध में मत करना, पहले पहले आप उसमें घी में रोस्ट कर लेना पाँच मिनट। अब मैं मलाई डाल रही हूँ। मलाई बहुत ज़रूरी है, मतलब अगर आपके पास मावा नहीं है तो मलाई डाल रहे हो ना एक कटोरी, तो मतलब आपके हलवे का टेस्ट जो है वो अलग ही लेवल पे पहुंच जाएगा। तो इसलिए या तो मावा हो या तो मलाई हो, दो में से एक चीज़ मस्ट है। अगर ये दोनों भी चीज़ नहीं है तो मिल्क पाउडर डाल सकते हैं, बट ये चीज़ें ज़रूर डालना है, अदरवाइज़ गाजर के हलवे का टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा। और यहाँ पे आ, मैंने जब तक ड्राई फ्रूट्स के ना छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं, फिर इसके बाद में हम डालेंगे शुगर। शुगर आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो। मैंने एक किलो गाजर में सिर्फ एक पाव मतलब 250 ग्राम ही शुगर डाली है, उससे ज़्यादा नहीं डाली है, क्योंकि गाजर भी मीठी वाली थी इसलिए। अगर मोटी वाली गाजर होती है वो मीठी नहीं होती है, उसमें मे बी शुगर ज़्यादा लग सकती है क्योंकि वो उतनी मीठी नहीं होती है। लेकिन जो पतली गाजर होती है ना, लाल बिल्कुल कलर की, तो लाल कलर की, उनके, उनमें बहुत मिठास होती है। तो देखिए इसको बनाने में टाइम नहीं लगता है। एक इजी तरीका क्या है, आप कुकर में बना सकते हैं, लेकिन कुकर में क्या है कि मैंने आपको बताया ना टिप नंबर वन की आपको गाजर को ना घी में फ्राई करना है। अगर आप कुकर में डालेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, डायरेक्टली आप गाजर डाल देंगे और दूध डाल देंगे तो फिर बॉईल कर लेंगे, वो बहुत ईजी होता है। बट टेस्ट जो होता है, टेस्ट में बहुत डिफरेंस होता है। आप अगर कुकर में हलवा बनाएंगे उसका, वो कढ़ाई में हलवा बनाएंगे उसका टेस्ट बहुत ही अलग होता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने दो इलायची भी डाल दी है, इलायची हरी इलायची जस्ट फोड़ के डाल दी है, उसका टेस्ट इसमें आ जाएगा। और आपको कंटिन्यूसली चलाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि कुकर में जल्दी बन जाता है, कढ़ाई में टाइम लगता है। तो आप कढ़ाई में उस समय आपको चलाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं थी, आप अपना काम करते जाएंगे, बच्चे को भी खिलाते जाओ, ऑफिस का काम भी करते जाओ, घर का जो काम है करते जाओ, क्योंकि चलाना नहीं है। चलाना इस स्टेज पे है, यहाँ पे आपको चलाना है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे वो चिपकने लगेगा, इस इसलिए। अब यहाँ पे हो गया है तो मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद बस हमारा हलवा रेडी हो गया है और हलवा बन गया है। ये, ये कब आप मतलब मेक श्योर करें, तो जब आप एक चम्मच से हलवे को चलाओगे ना, स्टिर करोगे तो वो कढ़ाई छोड़ देता है। जैसे ही आप चम्मच घुमाते हो तो वो हलवा भी घूमने लगता है। देखिए आप हलवा भी घूम रहा है, तो it means कि हमारा हलवा बन के परफेक्ट तैयार हो गया है। तो गाइज़ ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही हेल्दी है, बहुत टेस्टी है, बच्चों को ज़रूर पसंद आती है, सबको पसंद आती है। तो इस तरीके से बनाएंगे तो सब आपकी तारीफ़ भी करेंगे। तो एक बार ये ट्राई करिए। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल पर आप working moms के लिए आसान रेसिपीज़ और बच्चों को घर पे कैसे पढ़ाना ये वीडियो देख सकते हैं। तो गाइस चैनल सब्सक्राइब कीजिए, चेयरअप कीजिए, एंजॉय करिए रेसिपी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।
अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें।